कोरोना खुले कर इस वक्क की बड़ी खबर मिल रही है। पॉजितिव होने की जानकारी मिल रही है और वही कोरोना से जुड़ी में एक और बड़ी ख़बर मिल रही है देश में कोरोना के नए वेरियंट के पामने लगाता है बढ़ रहे है देश में इस वाक्त जे एन डॉट वन से नब्वे लोग संक्रमेत है कोरोना के नए वेरियंट JN.1 के सबसे जादा मामले करणा तक से सामने आया वहाँ पर 35 लोगों में कोरोना का नए वेरियंट पाया गया इसके अलावा भी देश के अलग-अलग इलागों में कोरोना तेज़ी से फेलता है चला जा रहा है तो देश में कोरोना के मामले बहुत तेजी के साथ बढ़ रहे हैं और ओमिक्रोन के स्वेंच से निकला हुआ JN.1 वेरियंट बहुत तेजी से पैर पसार रहा है। अब आपको यह बता देते हैं कि कोरोना के नए वेरियंट के देश में कितने मामले और कौन-कौन से राज्यों में किस-किस जगह पर पैर ये पसार तक चला जा रहा है। जानकारी उसके बारे में देश में 90 लोग फिलहाल इस वेरियंट से संक्रमित बताये जा रहे हैं। शेगाना में दो लोगों में ये वेरियंट मिल चुका है। सी बवाल के बीच, टीमसी सांसत कल्यान बनर जी ने एक बार फिर उपराश्टुपती की नकल उतार दी कल्यान बनर जी बंगाल की हुगली में पार्टी की कारेक्रम में शामिल हुए और इसी दोरान उन्होंने जगदीब धनकड की, मिमिक्री की उन्होंने जैसे ही धनकड की नकल उतारी लोग ठाहा के लगाने लगे तालियां बजी, मंच पर बैठा एक शक्स तो खुद को रोग ही नहीं पाया वो तालियां बजाते हुए हसने लगा ठाहाकों के बीच कल्यान बनरजी ने धनकड की नकल जारी रखी वो उनकी मिमिक्री करते रहे